आज हम Profit And Loss लाभ तथा हानि के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को सॉल्व करना सीखेंगे। इस वीडियो में हमने जो क्वेश्चन लिया है ये सारे क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और सभी तरह के कॉम्पिटेटिव के एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। आज हम ऐसे क्वेश्चन को बनाने का बहुत ही शानदार शॉर्ट ट्रिक सीखने वाले हैं जिससे आप कम से कम समय में ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन के ऑल पे क्लिक कर ले ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। ये हमारा पहला क्वेश्चन है, दस रुपये में छः की दर से केले खरीद कर छः रुपये में चार की दर से बेचने पर कितने प्रतिशत हानि होगी। इस क्वेश्चन को हम कैसे सॉल्व करेंगे। यहाँ पे क्या क्या दिया गया है, यहाँ पे दिया गया है रुपया और दर। बोला गया है कि दस रुपये में छः की दर से केले खरीद कर, मतलब ये है कॉस्ट प्राइस, और बोला गया है छः रुपये में चार की दर से केले बेचने पर, ये है सेलिंग प्राइस। तो यहाँ पे हम क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, इसका सबसे आसान तरीका क्या है, ये जो दर है इसे हम आपस में गुना कर लेंगे। मतलब क्या करेंगे, छः गुना चार, तो हमें यहाँ पे चौबीस मिल जाएगा। इस चौबीस से हम क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करेंगे, अगर आपको कॉस्ट प्राइस निकालना है तो आप क्या करेंगे, लिखेंगे चौबीस गुना, बोला गया है कि दस रुपये में छः की दर से केला खरीदा जाता है तो हम दस बटा छः लिखेंगे। अगर आपको यहाँ पे सेलिंग प्राइस निकालना है तो लिखेंगे चौबीस गुना छः रुपये में चार की दर से छः बटा चार लिखेंगे। इस तरह यहाँ पे हम कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस दोनों आसानी से निकाल सकते हैं। जैसे छः से चौबीस को कटाएंगे तो चार बार में कट जाएगा, यहाँ पे हमें मिलेगा चालीस रुपया, ये हो जाएगा कॉस्ट प्राइस। और चार से अगर चौबीस को कटाएंगे तो ये छः बार में कट जाएगा, छः छक्का होता है छत्तीस, तो ये हो जाएगा सेलिंग प्राइस। चालीस रुपया कॉस्ट प्राइस और छत्तीस रुपया सेलिंग प्राइस। हमसे पूछा क्या गया है, कितने प्रतिशत हानि होगी, तो लॉस यहाँ पे कितना हुआ है, चालीस रुपये में खरीदा गया है और छत्तीस रुपये में बेचा गया है, तो लॉस हुआ है यहाँ पे चार रुपये का। हमें बताना है लॉस परसेंटेज, तो लॉस परसेंटेज हम कैसे बताएंगे, यहाँ पे लॉस होगा ऊपर में बटा में हानि या फिर लाभ प्रतिशत हमेशा कॉस्ट प्राइस में निकाला जाता है। कॉस्ट प्राइस है चालीस रुपया, नीचे लिखेंगे चालीस गुना करेंगे हंड्रेड का, यहाँ पे जीरो जीरो कट जाएगा, चार चार आपस में कट जाएगा, यहाँ पे हमें मिल जाएगा दस प्रतिशत, मतलब दस प्रतिशत का लॉस हुआ है। ये हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है, तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। इस तरह के क्वेश्चन Profit And Loss से बार बार पूछे जाते हैं, आप ऐसे बहुत आसानी से ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न।
अगला क्वेश्चन है हमारा, इस क्वेश्चन में दिया गया है कि यदि 15 प्रतिशत लाभ और 15 प्रतिशत हानि का अंतर 450 रुपया हो तो क्रय मूल्य क्या है। यहाँ पे कॉस्ट प्राइस निकालना है। क्वेश्चन का मतलब क्या है, अगर किसी वस्तु को 15 प्रतिशत लाभ पे बेचा जाता है मतलब प्रॉफिट पे बेचा जाता है, और उसी वस्तु को 15 प्रतिशत हानि पे मतलब लॉस पे बेचा जाता है, उन दोनों का अंतर कितना है? इन दोनों का अंतर है चार सौ पचास रुपये का। हमें बताना है क्या? कॉस्ट प्राइस। तो इस क्वेश्चन को हम एक्स मान के भी सॉल्व कर सकते हैं, पर वो बहुत लंबा प्रोसेस होता है। यहाँ पे हम क्या करेंगे, जब एक प्रॉफिट में और एक लॉस में दिया गया है तो हम क्या करेंगे, दोनों को आपस में प्लस कर देंगे। मतलब यहाँ पे पंद्रह और पंद्रह को प्लस करेंगे तो हमें यहाँ पे तीस प्रतिशत मिल जाएगा। तीस प्रतिशत जो है, ये तीस प्रतिशत जो है वो बराबर होगा चार सौ पचास रुपये का। तो एक प्रतिशत किसके बराबर होगा, चार सौ पचास बटा में तीस। तो एक सौ प्रतिशत किसके बराबर होगा, यहाँ पे लिखेंगे चार सौ पचास बटा में तीस गुना हंड्रेड। तो हम यहाँ पे जीरो जीरो कटा देंगे, तीन से कटाएंगे तो यहाँ पे एक सौ पचास मिलेगा। एक सौ पचास गुना दस करेंगे तो यहाँ पे हमें मिल जाएगा पंद्रह सौ रुपया। ये हो जाएगा कॉस्ट प्राइस और ये हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न। इस क्वेश्चन में क्या दिया गया है, यहाँ पे बोला गया है कि यदि आठ पेन का क्रय मूल्य छः पेन के विक्रय मूल्य के बराबर है तो लाभ प्रतिशत क्या है। यहाँ पे बोला गया है कि आठ पेन का क्रय मूल्य मतलब कॉस्ट प्राइस बराबर है छः पेन के विक्रय मूल्य के मतलब सेलिंग प्राइस के। इस क्वेश्चन को बहुत तरीके से बनाया जा सकता है, पर इसका सबसे आसान तरीका हम सीखेंगे। यहाँ पे आठ पेन का कॉस्ट प्राइस छः पेन के सेलिंग प्राइस के बराबर है, इसे हम उल्टा कर लेंगे। ये जो सेलिंग प्राइस है इसे हम कॉस्ट प्राइस ले लेंगे, मतलब छः सीपी कॉस्ट प्राइस हो जाएगा। यहाँ पे आठ सीपी जो दिया गया है उसे आठ एसपी ले लेंगे। तो ये हो जाएगा हमारे पास कॉस्ट प्राइस और ये हो जाएगा हमारे पास सेलिंग प्राइस। छः रुपये में खरीदा गया है और आठ रुपये में बेचा गया है। तो यहाँ पे लाभ कितने रुपये का हो रहा है, यहाँ पे लाभ कितने रुपये का होगा, आठ रुपये में बेचा गया है, छः रुपये में खरीदा गया था, तो आठ से छः को माइनस कर लेंगे तो यहाँ पे दो रुपये का प्रॉफिट होगा। दो रुपये का प्रॉफिट है तो यहाँ पे लाभ प्रतिशत कैसे निकालेंगे, यहाँ पे प्रॉफिट परसेंटेज हमें बताना है। प्रॉफिट होगा ऊपर में बटा में नीचे में कॉस्ट प्राइस, कॉस्ट प्राइस है छः रुपये का तो नीचे लिखेंगे छः गुना करेंगे हंड्रेड का, दो से छः तीन बार में कट जाएगा, यहाँ पे एक सौ बटा में तीन मिलेगा। इसे सॉल्व करने पे हमें मिलेगा तैंतीस सही एक बटा तीन प्रतिशत, ये हो जाएगा फाइनल आंसर। तैंतीस सही एक बटा तीन प्रतिशत का यहाँ पे लाभ हो रहा है। ये सब क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है और सभी तरह के कॉम्पिटेटिव के एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न।
इस क्वेश्चन में बोला गया है कि प्रीति ने एक पुस्तक 10 प्रतिशत हानि पर बेची, यदि वह इसे पचासी रुपया अधिक में बेचती तो उसे सात प्रतिशत का लाभ होता, पुस्तक का क्रय मूल्य क्या है। यहाँ पे बोला गया है कि पुस्तक को 10 प्रतिशत हानि पे बेचा गया है, 10 प्रतिशत लॉस में बेचा गया है। अगर उसे वो पचासी रुपया अधिक में बेचती तो सात प्रतिशत का लाभ होता, प्रॉफिट होता सात प्रतिशत का। हम यहाँ पे क्या करेंगे, इन दोनों को प्लस कर लेंगे, एक प्रॉफिट है और एक लॉस है, इन दोनों को प्लस कर लेंगे तो हमें यहाँ पे सत्रह प्रतिशत मिल जाएगा। और कितना रुपया बोला गया है, पचासी रुपये का अंतर बताया गया है, तो पचासी रुपया इसके बराबर हो जाएगा। अगर सत्रह प्रतिशत के बराबर पचासी रुपया है तो एक प्रतिशत के बराबर कितना होगा, पचासी बटा में सत्रह। उसी तरह हम निकाल लेंगे एक सौ परसेंट मतलब एक सौ प्रतिशत का मान, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, पचासी बटा में सत्रह गुना करेंगे हंड्रेड का, सत्रह से पचासी पाँच बार में कट जाएगा, पाँच गुना एक सौ करेंगे तो हमें यहाँ पे मिल जाएगा पाँच सौ रुपया। ये हो जाएगा कॉस्ट प्राइस उस वस्तु का क्रय मूल्य, उस पुस्तक का क्रय मूल्य। ये हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है, तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। इस तरह के क्वेश्चन बार बार रिपीट किए जाते हैं। अब हम बनाते हैं एक अगला प्रश्न। इस क्वेश्चन में बोला गया है कि एक वस्तु को आठ सौ बत्तीस रुपया में बेचने से उतना ही लाभ होता है जितना उसे चार सौ अड़तालीस रुपया में बेचने पर हानि, तो उस वस्तु पर पचास प्रतिशत लाभ कमाने के लिए कितने रुपये में बेचना होगा। यहाँ पे सबसे पहले हमें कॉस्ट प्राइस निकालना होगा, तभी हम यहाँ पे बता सकते हैं कि पचास प्रतिशत लाभ कमाने के लिए उसे कितने रुपए में बेचना होगा। तो यहाँ पे हम कॉस्ट प्राइस कैसे निकालेंगे, इसका सबसे आसान तरीका क्या है, आप यहाँ पे क्या करेंगे, दोनों वैल्यू जो दिया गया है आठ सौ बत्तीस रुपया में बेचने से उतना ही लाभ होता है जितना उसे चार सौ अड़तालीस रुपया में बेचने पे हानि। तो हम क्या करेंगे, आठ सौ बत्तीस प्लस चार सौ अड़तालीस करेंगे, इन दोनों को प्लस करेंगे और बटा में दो करेंगे तो हमें यहाँ पे डायरेक्ट कॉस्ट प्राइस हमें मिल जाएगा। ऐसा हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि अगर हम यहाँ पे कॉस्ट प्राइस को एक सौ रुपया मान लेते हैं तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, लाभ कब होगा, जब सेलिंग प्राइस ज़्यादा होगा और कॉस्ट प्राइस कम होगा। तो बोला गया है कि आठ सौ बत्तीस रुपया में बेचने पे उतना ही लाभ होता है, मतलब आठ सौ बत्तीस रुपया ज़्यादा है, उसमें से अगर हम एक्स माइनस करते हैं तो हमें उतना ही प्रॉफिट होता है जितना कि चार सौ अड़तालीस रुपया में बेचने पे हानि। मतलब चार सौ अड़तालीस रुपया से ज़्यादा वैल्यू एक्स का है तभी तो हमें हानि हो रही है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक्स माइनस चार सौ अड़तालीस, तो ये बनेगा यहाँ पे। तो यहाँ पे इक्वल टू के इस पार जब ये एक्स आएगा तो वो भी माइनस एक्स हो जाएगा, तो यहाँ पे हमें मिल जाएगा minus two x equal to माइनस चार सौ अड़तालीस माइनस आठ सौ बत्तीस। इसे अगर हम सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा minus two x equal to इन दोनों का योग कर लेंगे हम, जो हम यहाँ पे कर रहे हैं, और माइनस माइनस आपस में कट जाएगा और बटा में दो हो जाएगा। इन दोनों का योग और बटा में दो, यही हम यहाँ पे कर रहे हैं। अगर आपको ऐसे क्वेश्चन मिले जहाँ पे जितना और उतना दिया गया है तो दोनों वैल्यू को प्लस करेंगे और दो से डिवाइड करेंगे, हमें यहाँ पे डायरेक्ट मिल जाएगा कॉस्ट प्राइस। तो इन दोनों को जब हम प्लस करेंगे तो आठ दो दस का जीरो, हाथ में कैरी वन, चार तीन सात एक आठ, यहाँ पे हो जाएगा आठ और आठ चार होता है बारह, तो बारह सौ अस्सी रुपया यहाँ पे मिलेगा। बटा में दो करेंगे, इसे कटाएंगे तो छः सौ चालीस रुपया हमें मिल जाएगा। ये हो जाएगा कॉस्ट प्राइस। इस पे हमें प्रॉफिट कमाना है कितना, पचास प्रतिशत का। इसका अगर हम एक सौ पचास प्रतिशत निकाल लेते हैं तो हमें आंसर मिल जाएगा। तो छः सौ चालीस का एक सौ पचास बटा में हंड्रेड करेंगे, यहाँ पे एक जीरो और यहाँ पे एक जीरो कट जाएगा। चौंसठ गुना पंद्रह करेंगे तो हमें यहाँ पे मिल जाएगा नौ सौ साठ रुपया। ये हो जाएगा फाइनल आंसर, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है, तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। इस तरह के क्वेश्चन Profit And Loss से बार बार पूछे जाते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये सबसे आसान तरीका है ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करने का।